तो दोस्तों, Introduction to International Relations, Theories, Concept and Debate के Unit 2 के Chapter 1 में हमने जो First Lecture था, उसमें हमने बात कर ली थी कि अनुशाशन के रूप में, एक सब्जेक्ट के रूप में किस तरह से सामनी आया मतलब अनुशाशन के सब्जेक्ट के रूप में हमारे सामनी अच्छे से पेश हुआ इसको हमने First Lecture में cover कर लिया था, Second Lecture के अगर मैं बात करूँ तो आज के इस Lecture में हम mainly बात करेंगे जो हमारा main topic है, वो यह है कि जो तीन इस्तर का जो visualization होता है, Three Levels of Analysis का जो system है किसी भी incident को समझने के लिए, आज हम इसको काफे गहराई से समझेंगे हम बात करते हैं अंतरास्ट्रिय संबंधों से संबंधित तीन इस्तरों की देखे दोस्तों, अंतरास्ट्रिय संबंध में, यानि कि अंतरास्ट्रिय राजनिती में जब कोई घटना घटती है कुछ भी होता है अंतरास्ट्रिय पॉलिटिक्स में अंतरास्ट्रिय इस तर पर इंटरनेशनल लेवल पर कुछ भी होता है तो यहाँ पर तीन इस तर दिये गए हैं जिसके द्वारा हम समझ सकते हैं कि आखिर वो घटना क्यों घटी जैसे कि युक्रेन पर रशिया ने हमला कर दिया अटैक कर दिया अब आप जानना जाते हैं डिटेल में कि आखिर ऐसा क्यों हुआ आखिर ये घटना क्यों घटी तो तीन लेविल्स हैं एक पहला इंडिविज्वल लेवल जिसे वेक्तिगत लेवल कहते हैं फिर दूसरा एक स्टेट लेवल है राज्येस्तर का लेवल है और तीसरा एक इंटरनेशनल लेवल होता है आखिर परिस्तितियां कैसी हैं पूरी अंदराश्टी परिस्तितियां कैसी हैं तो ये लेवल सोते हैं जिसके दौारा हम किसी घठना की ब्याक्षा कर सकते air कि आखिर इंटरनेशनल politics में international relation में वह घठना क्यों घटी जैसे कि आप कह सकते हो कि यह जो attack हुआ यूक्रेइन पर उसका एक कारण पुतिन खुद है क्योंकि पुतिन का वेक्तित वहित कुछ ऐसा है कि उसेने अपने पावर दिखाने के विए करा इसके अलावा आप कह सकते हैं कि र защia रहें कि जो नाटो है वो सका विरोध ना कर सके है नाटो रश्या के पास ना सके इसलिए भी रश्या अपने सुरक्षा को लेकर काफी सतर कर रहता है इसलिए भी उसने आकरमन किया या अटेक किया तो इसके कई सारे रिजन हो सकते हैं तो मेरा कहने का मतलब है कि यहाँ पर अब हम बात करने जा रहे हैं तीन इस्तरों की तीन इस्तरों का यह विशिलेशन का सिध्धानत है जो की वॉल्टर्स के द्वारा दिया गया है अब हम इसकी बात कर रहे हैं क्या इंपॉर्टेंस है वो मैंने अभी थोड़ी दिर पहले आपको बता दिया कि इसके द्वारा हम अंतराश्विये घटनाओं को जो घट रही हैं उसके काफी अच्छे से व्याख्या कर सकते हैं जब आप इसको समझ जाएंगे तो काफी बैटर तरीक से आपको सारी बातें किलियर हो जाएंगी और एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर जितने भी नोट्स दिये जा रहे हैं जब आप मेरी बात को सुनेंगे जब मैं आपको समझा दूँगा तो आप काफी बैटर तरीके से अपनी लेंग्विज में काफी अच्छा काफी आसान तरीके से आप अपना आंसर लिखकर आप आएंगे तीन इस तरहें विशलेशन थ्री लेवल्स एनलाइसिस ये सबसे अधा एक important topic है तो प्लीज इसको ध्यान से सुनें ये एक important topic है जो आपको पढ़ाया ही जाएगा IR जब आप पढ़ते हैं तो ये आपको हमेशा पढ़ाया जाएगा इंटरनेशन रिलेशन में अंतराश्ट्री संबंध के अंतरगत तीन विविन इस्तरों पर अंतराश्ट्री संबंधों का विशलेशन किया जाता है यह विचार मुखिता Kenneth Walters से संबंधित है जिन्होंने अपनी पुस्तक Man, The State and War में राज्यों के युद्ध के प्रती वैवहार और निर्णेओं को समझने के लिए तीन इस्तरों का विशलेशन प्रती पादित किया इसके अंतरगत Walters ने उन तीन इस्तरों या पक्षियों की बात की जिन पर राज्ये एवमुन्ट के निर्णे निर्माता अपनी विदेश नीती तैय करते हैं देखो दोस्तों इसे ध्यान समझो तीन इस्तरों का ये विशलेशन किया है देखिए एक दार्शनिक है एक विचारक है Kenneth Walters इन्होंने ये विचार दिया है ये तीन लेवल्स का जो विचार है तीन इस्तरों का ये दिया है इन्होंने कहा है कि ये तीन इस्तर होते हैं तीन लेवल होते हैं तीन स्टैप होते हैं जिसके तहत किसी देश की नीती बनाई जाती है या किसी देश की दुआरा निर्णे ले जाते हैं मतलब कहने का है कि ये तीन इस तरह हैं अब हम तीनों ही levels को one by one पढ़ेंगे बर ये कहते हैं कि ये तीन levels हैं जो decide करते हैं कि कि किसी देश का निर्णा किस तरह का होगा या कोई घटना wish में घटी है तो वो क्यों घटी है आखिर उसके पीछे क्या reason था मान लेज़े कि अमेरि का अफगानिस्तान में नहीं है तो आखिर क्या रिजन था इसे हम यह जो तीन लेवल्स हैं यह तीन लेवल्स के द्वारा अच्छे से समझ सकते हैं तो आप समझ गए होंगे कि आखिर इन तीन लेवल्स का क्या importance है तो इन तीनों levels की importance यह है कि इसकी द्वारा किसी विश्व की घटना को समझा जाता है कि आखिर उस गवो घटना होई तो विश्व में तो आखिर उसके क्या क्या reason हो सकते हैं तो सबसे पहला जो इस्तर है लेवल हें जिसका नाम है विश्यलेशं का वैक्ति्गत इसतर इसे individual level भी कहते हैं तो वैक्ति असतर वैक्तिं के माबिक वैक्ति विश्यलेर्शं का प्रथम इसतर होता है अर्थाथ संघर्षयों की उत्पत्ती वैक्ति यह मानव वैवहर और और राजनीतिक निर्ने निर्माता के वैक्तित उसे होती है अता विशिलेशन का प्रत्थम इस्तर मानव वैभार पर केंद्रित है निर्ने निर्माताओं के रूप में वैक्ति ही विदेश नीती का निर्धारन करते हैं और ये विदेश नीती ही वैश्विक व्यवस्था में राज्चियों की वैभार को सुनिश्यत करती है यहां ध्यान दीजी दोस्तों जो नोट्स हैं वो डिफिकल्ट है बट नोट्स को मैं समझाऊंगा तो आपको समझने के लिए यहां पर वीडियो में थोड़ा सब्स रखना है ठीके नोट्स डिफिकल्ट है और रहेंगे डिफ जर्म देता है यह स्थापित करता है कि युद्धों की उत्पत्ति के पीछे मानव वैभार ही कारण है या किसी राजनीता का वैक्तित्व जैसा कि हम इराक में सद्दाम हुसैन और जर्मनी की हिटलर के संदर में देख सकते हैं अब ध्यान से समझो दोस्तों वैक्तिकत ले इसे वह बैक्तिकत लेवल, इंडिवीजवल लेवल इसमें कहा जाता है कि कोई भी डिसीजन अगर लिया जाता है तो उसमें वैक्तिती की बहुत ज्यादा इंप्वाटेंस होती है, यहां पर कहा जाता है कि जी जो डोनाल त्रॉम थे पहले अमेरिका की राश्ट्पती टो तो अगर कोई decision लिया जा रहा है, तो इसमें उनके व्यक्तित्व का भी प्रिभाव है। कहा जाता है कि कई बार जो व्यक्ति होते हैं, वो आवेक्शाली होते हैं, उनमें करोध होता है, या उनमें ऐसी भावना होती है hahaha जिससे वह व्यक्ति महान बनना चाहता है। तो वैक्तिकत लेवल कहता है कि वैक्तिक अंदर जो खास्यत होती है उसके कारण भी decision लिए जाते हैं जैसे कि ये कहते हैं कि सद्दाम हुसेन जो था उसने जो इराक करे जो चाशक था सद्दाम हुसेन इसने आपको पता हुआ कुवेट को अपने अंडर में करने की कोशिश क अगर कहा जाए कि आखिर इसका क्या कारण था तो इसका एक कारण था वैक्तिका दिस्तर जो सद्दाम हुसेन था उसका वैक्ति तो ही ऐसा था उसकी personality ही ऐसी थी कि वो दूसे देश को पड़ोसी देश हैं उनको अपने अंडर में करना चाता था अपने आपको शक्तिशाल को देखके लिए जब हम individual level को देखते हैं तो साफ साफ पता चलता है कि हिटलर का वैक्तित भी इतना इतना ऐसा वैक्तित हुथा जिसमें बहुत ही कड़े नियम बनाए गए थे बहुत ही कड़ा discipline था तो यह उसके वैक्तित के कारणी था हिटलर ने दूसरे देश पर आक्र डाला तो उसका और जो कारण था तो उसका जो कारण था वो यह था कि हिटलर अपने आपको काफी स्रेश्ट नस्लका वैक्ति मानता था तो यह वैक्तिकत लैवेल भी था तो मतलब कह सकते हैं आपकी अगर रिज्र तो में ऐसी बातें थी जिसने प्रथम विश्यूद को जन्म दिया तो उसका जो प्रथम विश्यूद हुआ उसका एक करण हिटलर भी था अगर हिटलर नहीं होता कोई अच्छे विचार वाला महान व्यक्ति होता तो हो सकता कि फर्स्ट वर्ड वर नहीं होती सौरी सेकेंड अब आप आपने कई बार सुना होगा कि जो रूस की राश्पति है पुतिन तो कई बार कहा जाता है कि पुतिन अपने आपको काफी बड़ा दिखाने के लिए सबसे आगे दिखाने के लिए वो दूसरे दिश्यों पर आकर्मन कर देते हैं या अमेरिका को नीचा दिखाने लिए उन्होंने युक्रेइन पर आकरमन किया उसके साथ युद्गर रहे हैं तो कई बार वैक्तितों बहुत जादा इंपॉर्टेंस रखता है तो यहां पर हम जो कई बार कह रहे हैं या संभावना कर ऐसा नहीं है जो यहां पर जो तीन लैवल्स कहते हैं कि सबसे पहला जो लैवल है किसी भी देश में जो निर्ने लिया जाता है उसमें वैक्ति के वैक्तितों का बहुत जादा इंपॉर्टेंस होती है अब मोदी जो डिसीजन लेगा और उसी मोदी की ही जगा अगर केजरिवाल प्राइम मिनिस्टर करको बन जाए या राहुल गांदी इस तर राज्ये के वैभार को अपने विशलेशन का केंद्र बिंदू मानता है वाल्टर्स के अनुसार राज्ये की वे विशेष्टाएं बहुत महतों की होती हैं जो उसकी नीतियों वा उद्देश्यों को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती हैं इन राज्ये में की जा रही प्रमुख आर्थिक गतिविधियों के प्रकार और वितरन प्रनाली शामिल होते हैं इस इस्तर में राज्ये को केवल राजनीतिक एकाई के तौर पर ही नहीं अपीतू संस्कृती धार्मिक पहचानों परंपराउं इतिहास और भोगोलिक विशेष प्रिश्टिताओं के धारक के रूप में भी समझा जाता है वॉल्टस इस इस्तर के अंतरगत राज्ये की आंतरिक राजनीतिक विवस्था एवं उससे जुड़े विभिन पक्षों पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं इसके संदर में वे लेनिन के सामराज्य वाद के सि संघर्षों को जन्म देती है जैसा हम असफल राज्ये जैसे उत्तर कोरिया के केस में देखते हैं उसी प्रकार अमेरिका की आदर्श वादी विदेश नीती और उसका यह कहना कि यह विश्व बैविश्व का लोकतंतरी करन करने में विश्वास रखता है उसके इराक एवं कई अन्य रास्ट्रों में कि यह हस्त शेप को समझाता है जो पहला लेवल था वो कहता था कि वैक्तिगत इस तरह है जो वैक्ति की दौरा निर्णे प्रभावित होते हैं कि हर वैक्ति की अलग परस्टिग उससे वाला होता है कोई अपनी पावर दिखाना चाता है इस तरह कोई घटना या कोई डिसीजन लिया जाता है देखो यहां पर कहा जा रहा है जैसे कि कुछ असफल राज्जे होते हैं असफल जैसे कि उत्तर कोरिया अब उत्तर कोरिया एक असफल राज्जे हैं तो अब उत्तर कोरिया के कारण कई सारी ऐसी घटनाई हो रहे हैं जैसे कि उत का एक कारण जो है वह स्टेट के मामले में देखा जाए तो उत्तर कुरी एक असफल राज्य है उसने कोई सक्सेस हासिल नहीं किये हाँ हाला कि वह एटम बॉम या दूसरे जो बॉम है उसमें बनाने में वह दावा करता है कि मैंने यह बंब बना लिए हैं और बहुत सारी ची सक है आप विक्सीद बनने तो यह चीज होती है सक्सेस तो यह होने के कारण फो दूसरे देशों को धमकिया देता रहता है। लूसे कंब कि दे बात कर रहे हैं एक देश USA की तो USA हमेशा कहता है कि वो एक लोकतांतरिक देश और बात सही है कि लोकतांतरिक देश है तो बतोर लोकतांतरिक देश USA एराग जैसे देश में हस्त शेप करता है अफगानिस्तान के लिए या लोगों की भलाई के लिए कर रहे हैं तो यह स्टेट लेवल की बात आ गई इंडिवीजुल लेवल में एक वैक्ति की बात आती है और स्टेट लेवल में एक स्टेट का जो स्वभाव होता है उसके कारण घटना होती है जैसे कि अब इराक में अमेरिका ने हस्त इसके अलावा अमेरिका खुद भी जिम्मेदार था क्यूंकि अमेरिका एसा मानता है कि उसकी यह जिम्मेदारी है की स्टेट लेवल का है जिसके गटना हुई थी इराक में उसने हच्शेज चेप किया था तो दोस्तों यहां हमने individual व्यक्तिकत भी देख लिया और state यानि की राज्चे इस्तर पर भी हमने level को देख लिया अब हम बात करते हैं जो तीसरा level है वो है विशलेशन का व्यवस्था गत इस्तर व्यवस्था गत इस्तर पूरा का पूरा जो system बन जाता है तो ऐसा system होता है विश्व में जिस कारण से घटना घटती है कई बार किसी घटना के लिए विश्व का system भी जिम्मेदार होता है यह इस्तर विश्व में इस्तापित व्यवस्था को विशलेशन के केंदर में रखता है और यह परिक्षन करता है कि कैसे वैश्वी व्यवस्था राज्य के वैभार को प्रभावित करता है वॉल्टर्स यह मत रखते हैं कि अंतराश्ट्री व्यवस्था की प्रकृती अराजकतावादी है अरथात राज्यों के उपर कोई भी नियंतरन कारी शक्ती मौजूद नहीं है और यही अराजकतावादी अंतराश्ट्री व्यवस्था ही राज्य के उदेश्यों को निर्धारित करती है और इस वैवस्था में राज्य कुछ विशेश प्रकार का वैवार करने की और उदेशित होते हैं अब जो तीसरा जो लेवल है इस्तर है वो है वैवस्था गत इस्तर है वो कहता है कि विश्व में जो वैवस्था होती है उसके कारण भी कई सारी घट्टाएं होती है जैसे कि Walters ने यहां बताया है कि जो विश्व की वैवस्था है विश्व में जो सिस्टम है वो कैसा है अराजक्तावादी अराजक्तावादी का मतलब है कि कोई भी देश किसी के नियंतरण में नहीं है भले ही अमेरिका कहता रहे कि हम चाइना को कंट्रूल कर सकते हैं हम भारत को कंट्रूल कर सकते हैं बट हकीकत है कि ऐसा नहीं है तो वैवस्थागत जो इस्तर है वो यही कहता है कि विश्व के जो देश है वो पूरी तरह स्वातंतर हैं स्वातंत्रत का मतलब वो कुछ भी करने के लिए स्वातंत्र हैं और वो कुछ भी कर सकते हैं इसके कारण भी जो यह अराजक्ता वादी इस्तिति है इसके कारण भी कई सारे राज्ये कई तरह के वैभार करते हैं कई तरह का बिहीडियर फॉलो करते हैं जैसे कि अब रशिया युक्रेन पर आक्रमन कर दिया तो यह अराजक्तावादी व्यवस्था का एक संगेत दिया कि अब रश्या को पता था कि अगर वो आक्रमन आक्रमन भी कर देता है युक्रेन पर तो रश्या के उपर कोई आक्रमन दूसरा कोई देश वैसे डारिकली आक्रमन नहीं करेगा तो ये जो अराजक्तावादी व्यवस्था इस्थापीत की गई है भले ही UN है या बहुत सारे संस्थाएं हैं बट फिर भी एक अराजक्तावादी स्थिति हमें देखने को मिलती है ये बात सही है और ये जो व्यवस्था थी इसी कारण फिर रशिया ने रशिया ने युक्रेन प पर उसके कारण अब जो राज्ये हैं वो अलग-अलग वैभार अलग-अलग तरह से behavior रखते हैं अब भारत के लिए जो वैवस्ता है वो या कोई विकास्चेल देश है उसके लिए जो यह वैवस्ता है वो अलग है अब अफरीका की कोई country है अगर वो ऐसा कोई कदम उठाती ह अगर वो किसी दूसरे देश पर आकर्मन कर देती है तो क्या होगा जो country है जो गरीब देश है अफरीका का जो किसी पर आकर्मन कर देगा तो उसके इस्तिती और खराब हो जाएगी क्यों क्योंकि जो वैवस्ता है उसके लिए विश में वो ऐसी है कि UN के दुआरा या WTO है या दूसरे कई सारी संस्थाएं हैं और कई सारे जो देश हैं वो कई तरह के सैंक्शन वगरा लगा कर जो गरीब देश है उसको परिशान कर सकते हैं तो वैवस्ता जो सिस्टम होता है वर्ल्ड का उसका उसी के according जो state होते हैं वो अलग-अलग तरीके अपनाते हैं विश मे इससे यह भी स्पष्ट होता है कि इस अंतरास्ट्री वैवस्ता में कोई परिवर्तन राज्यों के वैभार में भी परिवर्तन को जन्म देते हैं इस वैवस्ता में सबसे महत्पून ततुरास्ट राज्य की अधिकरित शक्ती होती है तो देखी दोस्तों यह भी बात है कि एकर अंतराज्टे वह स्थ्धाम परीवर्तन होगा जैसे कि शक्ति का संतूरन अगर आप जानते कि अभी अमेरिका के पक्ष में-कलको अगर चाइना के पक्ष में-भारत के पक्ष में-होगा तो झाहिर सी बात है जो राज्जें जो state है उनके behavior में changes देखने को मिलेगा और जो world system है उसमें सबसे ज़्यादा जो importance होती है वो होती है रास्ट राज्यों की जो state होता है उसकी power कितनी है ये बहुत बड़ी चीज होती है कोई भी देश है आखिर उसकी कितनी power है world level पर वही सबसे ज़्यादा मायने होती है चाहे चाहे वो सैनेक power हो चाहे वो आर्थिक power हो इसी तरह अभी मैंने example दिया था एराक का थोड़ा राज्ये वाले टॉपिक मैंने example अभी इराक का दिया था एराक और अमेरिका का तो यहां पर भी वह example दिया जा सकता है कि देखिए पहला हो गया वैक्टिकत इस्तर दूसरा रा आहराक में हस्चेप कर सकते हैं इसके वे धो एजिसि वगहरा है जितनी भी उनक्के ऊपर भी अमेरिका ka वर्चस है तो ऐसी आघस के लिए जुए पक्ष में अघर सिस्टम उल्टा होता जब अगर अमेरिकर को पता होता कि रशिया काफी ताकदवर है या USSR होता मौजूद तो क्या अमेरिका इराक में हस्ट शेप कर पाता भाई रशिया आता रशिया रोगता तो world order कैसा है दुनिया में वेवस्था कैसी है इसका भी काफी important काफी importance होता है किसी भी देश के वेभार में कि कोई देश कैसा वेभार करत तो दोस्तों I hope आपको तीनों ही जो यह levels हैं वो अच्छे समझ में आ गए होंगे अगर नहीं भी आये हैं तो आप वीडियो को एक बार जुरूर देख लेना एक बार और देख लेना थोड़ी दिर बाद ही सही बट आपको यह समझ में आ जाएगा आज की वीडियो में जो उसका अपना एक वैक्तिकत सोच थी उस वैक्तिक अलग परसनेलिटी थी और किसी स्टेट ने कोई आखरमन किया है तो स्टेट को भी देखते हैं फिर उस स्टेट का बिहीवियर ही ऐसा है और फिर देखते हैं कि वर्ल्ड ओर्डर ही कुछ ऐसा था कि यह घटना हुई तो क कहूंगा end में जितनी भी बात समझ में आ रही है वो बहुत important है उन्हें आप मायन में रख लीजिए कुछ अगर line आपको out of mind जा रही है तो कोई बात नहीं होता है कि एक बार की आप लोग सारी चीज़ें नहीं समझ पाएंगे बस यही कहूंगा कि समझने की कोशिश करिए दिर दिर आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगे तो friends वीडियो को यहीं पर stop करता हूँ और अगर आपने इसका first part नहीं देखा तो first part आप ज़रूर देख लेना और वीडियो को like करना, share करना और subscribe कर लेना चैनल को तो फिलाल मि प्रेखर आपज्द पना जशा हुँ झाल कि समय कर दो तो